नमस्कार, आपका स्वागत है BB News में। इसे अंधविश्वास कहें या पुत्र के जाने के गम में व्यथित परिजनों को किसी चमत्कार की उम्मीद। सपने में बच्चे को जिंदा देखकर कब्र खोद डाली, शव बाहर निकालकर पूरे दिन किसी करिश्मे का इंतजार होता रहा। चिकित्सकों की मान-मनौव्वल की तो तांत्रिकों से भी गुहार लगाई गई। लगभग नौ घंटे तक कश्ममश चली, लेकिन अंततः परिजन और ग्रामीणों को सच्चाई स्वीकार करनी पड़ी और बच्चे को फिर से दफना दिया गया। घटना यमुनापार के गांव सिहोरा की है। यहां मोहन सिंह की पत्नी शशि ने 20 फरवरी को किसी प्राइवेट नर्सिंगहोम में एक शिशु को जन्म दिया। डिलीवरी के बाद दंपति उसे घर ले आया, लेकिन बीते बुधवार को अचानक बच्चे की हालत बिगड़ गई और उसकी मौत हो गई। शिशु को एक खेत में दफना दिया गया। बताया जा रहा है कि अगली सुबह ही गांव में ही रहने वाली बच्चे की एक रिश्तेदार ने बताया कि रात में उसे सपना आया है कि बच्चा कह रहा था कि वह जिंदा है, उसे बाहर निकाल लो। यह बात सुनकर बच्चे का पिता मोहन अन्य परिजनों को साथ लेकर खेत पर पहुंचा और शव बाहर निकाल लिया। पिता मोहन व कुछ ग्रामीणों ने दावा किया कि गड्ढे से निकालते ही बच्चे में जान वापस आ गई। वे कई चिकित्सकों के पास बच्चे को लेकर पहुंचे तो उन्होंने भी बच्चे को मृत ही बताया। फिर बरारी गांव के किसी तांत्रिक से बात की तो उसने फिर से उसे जीवित करने का दावा किया। परिजन और अन्य ग्रामीण बच्चे के जीवित होने का दावा कर रहे थे। करीब नौ घंटे तक यही कश्मकश चलती रही। राह चलते कई चिकित्सक और तांत्रिकों ने बच्चे को देखा, लेकिन कोई भी पूरी तरह आश्वस्त नहीं कर सका। बाद में चिकित्सकों व तांत्रिकों ने हाथ खड़े कर दिए तो परिजनों ने गुरुवार शाम बच्चे को फिर से दफना दिया। बच्चे के अब भगवान सिंह का कहना है कि बच्चे को जमीन से बाहर निकालने पर उसकी धड़कनें चल रही थी। हमने उसे दवा भी पिलाई थी। ग्रामीण देवेंद्र सिंह ने बताया कि जब बच्चे को दफनाने के 12 घंटे बाद दोबारा बाहर निकाला तो मैंने उसे पाँच चम्मच गंगा जल पिलाया था। बाबा भूरी सिंह ने बताया कि गांव देहात में ऐसे मामलों को हवा का चक्कर बताते हैं, लेकिन हमें बच्चे की जान लौटने का पूरा विश्वास था। ब्रजलाल पंच ने बताया कि हमने चेक किया तो बाहर निकालने पर बच्चे में सांस थी। जीवन वापस आना न आना भगवान के हाथ में है। लाला राम उर्फ लोहरे पंडित ने बताया कि जब सुबह बच्चे को निकाला गया तो उसकी सांसें चल रही थीं, चेहरे और शरीर का रंग भी बदल रहा था।